दोस्तों, आज की ये वीडियो मैं सीखने वालों के लिए बना रहा हूँ, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको 12 वोल्ट का किसी भी टाइप का एसएमपीएस को कैसे रिपेयर किया जाता है, चाहे वो उसके अंदर कोई भी फॉल्ट क्यों ना हो, डेड कंडीशन में हो, तो उसको रिपेयर करने का जो प्रोसेस होता है यूनिवर्सल तरीके से, वो आज के इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। ये जो आप सीपी प्लस का SMPS power supply आप देख रहे होंगे, ये अभी डेड कंडीशन में है, यानी इसके आउटपुट से हमें कोई भी वोल्टेज नहीं बन रहा है। तो आप देखिए, सबसे पहले मैंने इसका डायोड को चेक करा तो डायोड हमें सही मिला। डायोड यानी कि डबल डायोड जो होता है ना, तीन टांगों वाला diode S M P S power supply के अंदर हमें देखने को मिलता है। उसके बाद हम एक बार मेजरमेंट कर लेता हूँ मॉसफेट को, क्योंकि जब भी डेड कंडीशन होता है ना, सबसे ज़्यादा खराब होती है मॉसफेट। जैसे कि आप देख सकते हो, इस वाली पावर सप्लाई के अंदर भी मॉसफेट ही खराब हुआ है। और जब भी मॉसफेट खराब हो जाती है ना, उसके साथ साथ हमारा P W M I C भी खराब हो जाती है। इसलिए हम P W M I C को भी निकालेंगे और उसके बाद मॉसफेट को भी निकालेंगे। उसके बाद हमारा खुद का जो यूनिवर्सल तरीका होता है, जो हमने खुद ही ढूंढ के निकाला हूँ, वो तरीका आप आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे देखिए, ये वाला आईसी आपको मार्केट से मिलना बहुत ही मुश्किल है। अगर फिर भी किसी को मिल जाए तो उसको लगाने के बाद ये रिपेयर नहीं होता है। मैं अपना पाँच छः साल के जो रिपेयरिंग का एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से आपको बोल रहा हूँ। जो seven and sixty five number का इसके अंदर मॉसफेट लगा हुआ है ना, अगर हम सेम नंबर का मॉसफेट इसके अंदर लगा भी देंगे तो भी इस पावर सप्लाई ठीक नहीं होगा। तो इसीलिए हम लोग इसके जगह पे इस्तेमाल करता हूँ एक Universal STR. यहाँ पे देखिए, हमारे लेफ्ट साइड में मॉसफेट है और राइट साइड में चार लेग वाला एक Universal STR है, जिसके जरिए हम लोग मॉड्यूल भी बनाता हूँ पावर सप्लाई को रिपेयर करने के लिए। और यहाँ पे इन दोनों का काम इस अकेले एसटीआर के जरिए हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये चार लेगों में से जो चार नंबर लेग्स है ना, इसको हम थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे, क्योंकि हम इसको अलग से जोड़ेंगे बाहर से। उसके बाद जो पहले से मॉसफेट लगा हुआ था उसके अंदर जो तीन लेग था वन टू थ्री, उस सेम जगह पे हम लोग इस एसटीआर का एक दो तीन नंबर का पिन को डालेंगे। वो डालने के बाद हमें थोड़ा सा पीछे साइड से ट्रैक को कट करना पड़ेगा, मॉडिफाई करना पड़ेगा, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। फिलहाल के लिए मैं अपने उसी जगह पर इस वाली एसटीआर को लगा दिया हूँ। एक जो चार नंबर लेग था उसको अलग से रख दिया हूँ, ताकि हमें इन फ्यूचर में यानी कि बाद में हम उसके साथ जोड़ेंगे। अब मॉडिफाई करने के लिए जो एक नंबर और तीन नंबर पिन था उनका जो ट्रैक पीसीबी से मतलब जुड़ा हुआ था वो हमने कट कर दिया हूँ, ताकि आपस में कोई भी कनेक्टिविटी या कनेक्शन ना रहे। उसके बाद हमने मल्टीमीटर से चेक भी कर लिया को आपस में कनेक्शन है या नहीं। यहाँ पे कोई भी कनेक्शन नहीं रहा, हमने अच्छे से चेक भी कर लिया हूँ दोनों साइड। अब हम क्या करेंगे कि ये एक है डायोड और एक 220 के का रेजिस्टेंस मैंने लिया।
डायोड का कैथोड साइड और एक रेजिस्टेंस के एक साइड हमने आपस में जोड़ दिया हूँ। उसके बाद हम क्या करेंगे, डायोड का जो एनोड साइड है वो हमारा मेन जो फिल्टर कैपेसिटर है उसके पॉजिटिव के साथ हम जोड़ेंगे। ये रहा मेन फिल्टर कैपेसिटर, उसका पॉजिटिव के साथ हम जो डायोड है 4007 नंबर का डायोड के एनोड साइड जोड़ देंगे और रेजिस्टेंस का जो एक साइड जो बच रहा है दोस्तों ना, उसको हम जोड़ेंगे जो हमारा 15 से 18 वोल्ट का स्टार्टिंग पावर सप्लाई होता है उसके अंदर एक पावर पॉइंट मतलब पॉजिटिव पिन जो होता है कैपेसिटर का उसके साथ हम जोड़ेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे देखिए ये 47 माइक्रोफैराड और 50 वोल्ट का एक छोटा सा कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है। इस जगह पर आपको 10 माइक्रोफैराड से लेकर 47 माइक्रोफैराड तक कैपेसिटर्स देखने को मिल सकता है और यहाँ पे 50 वोल्ट का ही आपको मिलेंगे। उसके बाद देखिए हम जो रेजिस्टेंस है उसका दूसरा सिरा हम लगा दिया है। ये हमको क्यों करना पड़ा, क्योंकि दोस्तों हमने इसके अंदर से जो पी डब्ल्यू एम आई सी है उस पी डब्ल्यू एम आई सी को बाहर निकाल लिया हूँ, जिसके कारण हमारा जो स्टार्टिंग पावर सप्लाई है ना 15 से 18 वोल्ट वो नहीं बन पाएगा, तो उसको हमें अलग से बनाना पड़ेगा। उसी चीज के लिए हम लोग ये वाला जुगाड़ लगाया हूँ एक रेजिस्टेंस और एक डायोड के मदद से, जो 300 वोल्ट से स्टेप डाउन करके यानी कि वोल्टेज को ड्रॉप करके हमारा 15 से 18 वोल्ट बना देगा। ये तो हमारा कंप्लीटली यहाँ पे एक मॉडिफाई हो चुका है। इसके बाद हमें एक बाईपास और जो कैपेसिटर्स होता है 104 नंबर का कपलिंग के लिए वो हम यहाँ पे लगाएंगे। जो ऑप्टो कपलर होता है ऑप्टो कपलर के 3 और 4 नंबर पिन के साथ, क्योंकि 3 और 4 नंबर पिन क्या होता है कि हमारा वोल्टेज इधर से उधर होता है, मतलब उसके अंदर से वोल्टेज प्रवाहित होता है ना, इसीलिए उसके कपलिंग करने के लिए यहाँ पे कैपेसिटर्स को इस्तेमाल की जाती है। अगर आपको कपलिंग कैपेसिटर्स क्या होता है अगर नहीं पता है तो आप हमारे LCD LED के साथ साथ जो हमने एक बुक लॉन्च करा हो या लॉन्च करने जा रहे हैं उसके अंदर आपको मिल जाएंगे। बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में सारे जानकारी उसके अंदर मिल जाएंगे और कुछ दिन के अंदर ही वो बुक लॉन्च हो जाएगा, तो हमारे साथ जुड़े रहिए। यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे हमारा कैपेसिटर्स को जोड़ दिया हूँ। उसके बाद जो एक्स्ट्रा लेग बच रहा था वो हमने कट कर दिया हूँ। कट करने के बाद अब हमें 2-3 यानी कि और भी दो मॉडिफाई करना पड़ेगा। उससे पहले हम छोटा सा एक वायर लेंगे। उसके बाद हमने एस टी आर का जो 4 नंबर पिन था उस 4 नंबर पिन के साथ हमारा एक साइड का वायर्स को जोड़ेंगे और दूसरे साइड वायर्स का हम ऑप्टो कपलर के 4 नंबर पिन के साथ जोड़ेंगे, यानी कि जो ऑप्टो कपलर के जहां पे डॉट दिया हुआ रहता है उसका ऑपोजिट साइड में जो 4 नंबर पिन रहता है ना उसके साथ हम जोड़ेंगे। और जोड़ने के बाद हम क्या करेंगे चलिए आपको दिखाता हूं, क्योंकि हमने मॉडिफाई करने के लिए जो ट्रैक को कट करा था ना वहां पे हमें दो और भी वायर्स को जोड़ना पड़ेगा, दो और भी कनेक्शन करना पड़ेगा, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। अभी फिलहाल के लिए यहाँ पे देखिए बहुत ही मुश्किल से हम लोग यहाँ पे जोड़ेंगे। अगर आप इसको पहले से पता है ना आपको तो आप मॉसफेट को लगाने से पहले ही एक वायर्स को जोड़ के रख दीजिए। मैं आप लोगों को दिखाने के लिए ये मैं कर रहा हूँ और मैं जितने भी S M P S power supply repairing करता हूँ ना, जिसके अंदर फीडबैक सेक्शन हो, वो सारे के सारे अंदर मैं यही वाला एस टी आर मॉड्यूल को इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस एकदम बिल्कुल एक नंबर का है और परफॉर्मेंस के साथ साथ इसका जो लॉन्जिविटी है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा है। इसीलिए सभी प्रकार के जो S M P S power supply है, 19 वोल्ट हो या 12 वोल्ट हो, दोनों में ही ये मैं इस्तेमाल करता हूँ। 24 वोल्ट के अंदर भी मैं इस्तेमाल कर लेता हूँ, क्योंकि ये वाली जो एस टी आर है ना, ये एस टी आर लगभग 75 वाट तक किसी भी S M P S power supply के अंदर काम कर जाता है। उसके अंदर एक ही कंडीशन होना चाहिए कि उसके अंदर फीडबैक सेक्शन होना चाहिए। अगर एस एम पी एस के अंदर फीडबैक सेक्शन नहीं है तो ये वाला एस टी आर इंस्टॉल नहीं होगा, काम नहीं करेगा। इसलिए इस वाली एस टी आर को इंस्टॉल करने से पहले एक बार चेक कर लीजिए कि उस एस एम पी एस के अंदर फीडबैक सेक्शन है या नहीं। तो हमारा जो यहाँ पे एस टी आर को इंस्टॉल करने का जो प्रोसेस है कंप्लीट हो चुका है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि इसका फ्यूज सही है या नहीं। यहाँ पे देखिए इसका फ्यूज एकदम ओके है, हंड्रेड परसेंट है। उसके बाद जो रेक्टिफायर डायोड लगा हुआ है वो भी मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे चारों के चारों डायोड को चेक करने के बाद ये भी ओके है। अब इसका आउटपुट सेक्शन भी मैंने चेक कर लिया, ये भी ओके है। तो अब मैं क्या करूंगा कि इसके अंदर जो इनपुट सप्लाई देंगे और इनपुट सप्लाई देने के बाद मैं देखता हूं कि इसके अंदर आउटपुट में हमें सप्लाई मिलता है कि नहीं, क्योंकि हमारा जो मॉडिफिकेशन का काम जो है ना पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड से एक और दो नंबर पिन, यानी कि एक और दो नंबर जो जगह दिया गया है ना, वो हमारा 220 इनपुट करने के लिए है। तो मैं जल्दी से लगा देता हूँ एसी सप्लाई का एसी तार, और उसके बाद मैं इसके अंदर एसी सप्लाई देता हूँ। यहाँ पे एक छोटा सा इंडिकेटर लगा हुआ है, उस पर ध्यान दीजिए, आपको पता चलेगा, देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए मैं लगाने जा रहा हूँ, यहाँ पे इंडिकेटर आ चुका है, यानी कि हमारा पावर सप्लाई बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ओके हो जाना चाहिए। अब इसका आउटपुट वोल्टेज मैं चेक करके भी दिखा देता हूँ कि हुआ है कि नहीं और स्टेबल वोल्टेज मिलना है कि नहीं। यहाँ पे देखिए हमने मल्टीमीटर को वोल्टेज पर सेट करा, आप देखिए 12.18 वोल्टेज। वोल्टेज तो दोस्तों प्रॉपर बन ही रहा है, उसके साथ ही साथ आउटपुट में देखिए थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं हो रहा है, फ्लैक्चुएशन नहीं हो रहा है, बिल्कुल स्टेबल वोल्टेज आपको मिल रहा है। यही दोस्तों खासियत है इस वाले एस टी आर मॉड्यूल का। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया है, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगा है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में देखने के लिए चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए wish you all the best.